पपी बार्वेता अच्छा अभी भी होई है ना फिर यहाँ पपी बार्वेता 36 लाग का नेट किलिक्शन किया और इसी के साथ इस फिल्म की 11 दिनों को टूटल हिंदी नेट किलिक्शन 4 करोड 88 लाग हो चुक है तो All India में इस फिल्म ना अपने पहले अपने 40 करोड 6 करोड 6 लाग के कलिक्शन किया था तो अपने दूसरी वीकेंड में 18.70.000.000 किया था और आपने 11 दिन में लगबग 2.90.000.000 किया और इसी के साथ इस फिल्म की 11 दिनों को Total इंडिया नेट किलिक्षन 62.40.000.000 हो चुक है तो Total इंडिया ग्रोस कलिक्षन 24.35.000.000 हो चुक है इस फिल्म ने Oversus में लगबग 5.30.000.000 किलिया अगर World Weight Collection की बात करें तो इस फिल्म की 11 दिनों की टूटल World Weight Collection 89 करोड पैसाट लाग हो चुक है अगर बात करें इस फिल्म के बारवे दिन के कलेक्शन की तो ये फिल्म अपने बारवे दिन में इंडिया में लगबग 2 करोड 60 लाग का नेट कलेक्शन करने वाली है दोस्तों आपको बता दूँ कि इस फिल्म का बजड़ लगबग 8 से 13 करोड तक है और ये फिल्म बॉक्स ओफिस में all time blockbuster साबित हो चुकी है अब कई ऐसे बेवकूब भी है जो ये कह रहे हैं कि 777 Charlie हिंदी में flop हो गई है तो इनको कुछ पता रहता है नहीं और कुछ भी बगवास करते रहते हैं दोस्तों आपको बता दूँ कि 777 Charlie का हिंदी distribution रैट लगबग 2 करोड है इस फिल्म का हिंदी में कोई प्रमोशन भी नहीं किया गया था उसके बावजुद इस फिल्म ने हिंदी में 4 करोड 88 लाग के net collection कर लिया यानि ये फिल्म profit में चर रही है अगर हिंदी का theatrical verdict देखा जाए तो 777 Charlie हिंदी में भी hit हो चुकी है तो दोस्तो आपने इस फिल्म को अब तक कितनी बार देख लिए हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और दोस्तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें करें शियर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ऐसी ही box of इसकी collection और फिल्मों के सभी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल एकन भी दवा दिता कि मारे वीडियो के notification आप तक पहुंच सकी